कौन कहता है कि सपने पूरे नहीं होते अगर आपकी लगन सची हो तो पूरी काइना तापके सपनों को पूरा करने में लग जाती है ऐसा ही सपना लेकर विधान सभा इंदौरा की पंचाय डटाल वार्ड नंबर 9 मधु कुमारी चीती थी और उसने वर्ल्ड पैनिक से रच्षे मालेशिया 2022 में भारत के लिए कान से पदक जीत कर अपने सपने को साकार किया और विधान सभा इंदौरा और भारत का नाम रोशिन किया समानिय घर में पैदा हुई मधु कुमारी की बच्पन से ही खेलों में रूची थी मधु की प्रारंबिक से बारभी तक की शिक्षा डमटाल राजकियो माध्यमिक पादशाला मोटली से हुई है और आगे ग्रैजिश्विन की पढ़ाई एगनो के माध्यम से राजकियो डिग्री कॉलेज इन दौरा से कर रही है स्कूल खेल प्रतियोगिताओं में मधु ने स्टेट लेवल तक की स्कूल खेल प्रतियोगिताओं में कई मैजल अपने नाम किये उसके बाद दौहजाराट्रा में वे SSB में भरती होगी और देश सेवा करने लगे लेकिन उसने वहाँ भी खेलों को नहीं छोड़ा और भरती सेना की तरफ से खेलों में देश का प्रतिने धित्व करने में चुट गए माता का नाम आशा कुमारी राना है जोकी ग्रहिनी है उनका एक भाई और एक बहन है भाई मधु कुमारी से वड़ा है जिसका नाम रोहित कुमार राना है जोकी भारती सेना में सेवाई दे रहा है और एक छोटी बहन है जिसका नाम कमला राना है जोकी पालनर और कि मैंने अपने डमडाल का नाम रोशन किया और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यावाद। इतना मेरा प्लाटफॉम ने जा के मैंने बाउंस मेडल जीदा, थैंक्यू सो मच आप सभी के रिए, थैंक्यू और थैंक्यू मैं अपने ममी बापा, अपनी फैमिली का भी होना चाहती हूं, जिनोंने मुझे इतना जारा सपोर्ट दिया, मेरे हर प्रॉब्लम में मेरे साथ म कभी भी मुझे ऐसे अकेला फिली है कि नहीं तू लड़की होकर कि हमेशा मुझे लड़की के जैसे जीना सिखाया और आजा प्रिजल देख रहे हैं ममी बापा, यह देखिये, आपने आपके लक्षी कदमें में जो आज चली, यह है इसका रिजल्ट, और थैंक्यू लाइफ टाइम्स टीवी के लिए भदरुआ से मुकेश सरमाल के रेपोट आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिपनी करना चाहें, तो हमें भेज़े अपना वीडियो, ब्यासी एकसो अठान में 00003 या ब्यासी एकसो अठान में 00004